सभी लोग, सभी हमारे भाई जो हमसे बहुत प्यार करते हैं, दोस्त हमारे भाई की वेस्ट के पीछे बहुत पड़े हैं, एंगल ये वो कि वेस्ट लाइन। चलो आज वेस्ट का हर एंगल दिखाते हैं आपको।
Welcome back to BODYBUILDING TV का एक बार फिर से आपका स्वागत है BODYBUILDING TV पे। तो आज हम क्लियर ही कर देंगे कि क्या मसला है, क्या प्रॉब्लम है, क्या शिकायत है फैंस को TARUN GILL से और TARUN GILL को अपनी बॉडी से। अपनी बॉडी से उनको कोई तकलीफ नहीं है, <laughs> सिर्फ फैंस है जो क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो इस वीडियो में हम अच्छी तरह से देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है TARUN GILL सर के साथ और उनके फैंस के साथ, हेटर्स के साथ। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखना दोस्तों। और आज हम क्लियर ही कर देंगे कि वेस्ट नैरो है या नहीं, किस तरह से है। और noor khan sir का भी वो डायलॉग पूरा देखिएगा ज़रूर, आखिर तक देखेंगे तभी पता चलेगा आपको। और साथ ही मेरे फेवरेट SUNIT JADAHAV sir का भी फिजिक अपडेट ज़रूर देखना दोस्तों। काफ़ी दिनों के बाद उन्होंने फिजिक अपडेट शेयर किया हमारे साथ। और साथ ही हमारे इंडिया के best men's physique athlete Bhuwan Chauhan sir का अभी वेट कितना है और किस कंपटीशन में कम्पीट करने वाले हैं, काफ़ी सारी डिटेल आई है दोस्तों। तो शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की bharat singh WALia भाई के साथ। तो भारत भाई काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। मैं तो कहता हूँ इन जैसा ही फिजिक, इनकी जैसे एस्थेटिक लुक शायद ही किसी एथलीट के पास अभी फ़िलहाल है। तो ये कम्पीट करने वाले हैं मसल मेनिया क्लासिक में, अमेरिका जब फिटनेस अमेरिका वीकेंड जो होने वाला है उसमें मसल मेनिया क्लासिक कंपटीशन है दोस्तों। तो bharat singh WALia जा रहे हैं उस कंपटीशन में। शायद ये अपडेट आपको पता चल गई होगी, बट फिलहाल काफ़ी बड़ी न्यूज़ है ये हमारे लिए। अभी 6 से 7 दिन बचे हैं, एक वीक बचा है लास्ट कि ये जाने वाले हैं उस कंपटीशन में। और उनकी फिजिक देख रहे हैं दोस्तों आप कितनी ज़बरदस्त है, काफ़ी अच्छी फिजिक है दोस्तों, काफ़ी अच्छे राउंडेड शोल्डर्स, काफ़ी अच्छी कंडीशन, काफ़ी ज़्यादा स्मॉल और नैरो मिड सेक्शन दोस्तों, बहुत ही अच्छा एस्थेटिक लुक है दोस्तों इनके। इनकी फिजिक देख के आपको क्या लगता है दोस्तों कि क्या ये विन कर सकते हो उस कंपटीशन को? कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। इनकी फिजिक के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों, काफ़ी अच्छी इनकी फिजिक है और मैं काफ़ी बड़ा फैन बन चुका हूँ इनका। और ये स्पेशली वेजिटेरियन एथलीट है, तो काफ़ी बड़ी बात है एक वेजिटेरियन एथलीट को इतना अच्छा मसल मास गेन करना, मतलब हैट्स ऑफ bharat singh WALia के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों। अब बात करेंगे मेरे favourite body builder Indian athlete Sunit Jadhav sir के बारे में। तो SUNIT JADAHAV sir ने बहुत दिनों के बाद अपना एक फिजिक अपडेट शेयर किया उनके इंस्टाग्राम पे दोस्तों। आप देख सकते हैं बैक के पोजेस करें, बैक डबल बाइसेप का पोज काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। उनके जो जेनेटिक्स है दोस्तों, काफ़ी अच्छा मसल मास है उनके बैक में, काफ़ी अच्छी लग रही है उनके बैक। हाँ, उतनी ज़्यादा थिक और डेंस नहीं है अभी उनका शायद ऑफ सीज़न उतनी तरह से अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो बट बस यही नहीं पता कि किस कंपटीशन में कम्पीट करेंगे। प्लीज़ अगर भगवान करे कि शेरू क्लासिक में आ जाए, क्लासिक में आए या ओपन में आए पता नहीं, बट आ जाए स्टेज पे, क्योंकि बहुत दिन हो गए, 3-4 साल हो गए लगभग उनको स्टेज पे नहीं देखा है। तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं उनको स्टेज पे देखने के लिए। इनकी फिजिक कैसी लगी आपको दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। सुनीत सर के लिए एक लाइक तो बनता है। अब बात करेंगे BHUWAN CHAUHAN सर के बारे में।
तो BHUWAN CHAUHAN ने भी अपना physique अपडेट शेयर किया दोस्तों उनके इंस्टाग्राम पे, और जो स्टोरीज थी उनके इंस्टाग्राम पे उस पर एक फ़ैन ने पूछा कि आपका करंट वेट क्या है, तो 225 lbs अभी उनका वेट चालू है और ऑफ सीज़न भी करंट फ़िलहाल चालू है उनका, तो और वो वेट बढ़ाने वाले हैं। और वो किस कंपटीशन में कम्पीट करने वाले हैं इसके बारे में भी उनको पूछा गया, तो उन्होंने कहा कि काफ़ी सारे कंपटीशन में वो कम्पीट करेंगे इस साल, और 2022 से जो मिस्टर ओलंपिया होगा उसमें भी वो कम्पीट करेंगे, ये तो कंफर्म है। बस अब देखना है कि किस कंपटीशन में आते हैं और अपने फैंस को खुश करते हैं उनकी फ़िज़िक दिखा के। दोस्तों मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है इनकी फ़िज़िक। अब बात करेंगे हमारे लेटेस्ट सेंसेशन जो TARUN GILL भाई है। TARUN GILL भाई ने एक पोजिंग की थी लास्ट NPC के शो में। ये वीडियो आपने ज़रूर देखा होगा दोस्तों, हमारे भी काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आए हैं उस वीडियो पे, तो thank you for the support for the love. अब बात करेंगे तो इस वीडियो में हुआ यूँ कि काफ़ी उनकी जो वेस्ट है, जो उनकी कमर है, काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड लग रही थी, काफ़ी ज़्यादा बड़ी लग रही थी, जो पेट है थोड़ा बहुत बाहर निकला था ऐसा लग रहा था। और हमने भी उस वीडियो में कहा था कि इनकी जो पोजिंग स्टाइल है उस वजह से मुझे लगता है कि वो ऐसा लग रहा है। और हाँ, उनकी जो वेस्ट है, उनकी जो कमर है वो बड़ी है। अब जेनेटिकली बड़ी है तो क्या ही कर सकते हैं। 40 साल के ऊपर अगर आदमी की उम्र हो जाती है, उसके बाद अगर आप ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन करते हो और आपकी ये वेस्ट जो है वो ज़्यादा ब्रॉड है पहले से ही, तो उस पर उपाय यही होता है कि शोल्डर्स को और ज़्यादा ब्रॉड कर लो। और पोजिंग स्टाइल केविन लेवरोनी जो है बॉडी बिल्डर, उन्होंने कहा था कि आप अपने जो खामियां है, गलतियां है, उनको छुपा सकते हो अच्छी पोजिंग के साथ। अभी फ़िलहाल देखते हैं वीडियो, noor khan sir ने क्या कहा उनकी बॉडी के बारे में।
सो सभी लोग, सभी हमारे भाई जो हमसे बहुत प्यार करते हैं, दोस्त हमारे भाई की वेस्ट के पीछे बहुत पड़े हैं, एंगल ये वो कि वेस्ट लाइन। चलो आज वेस्ट का हर एंगल दिखाते हैं आपको। कल तो मैंने मना किया था बट आज मैं ही बोल रहा हूँ, दिखा दिखा,
ये अपना एंगल देख लो आप, राइट, देख लो आप।
ठीक है ठीक है, बैक से भी दिखाना है, बस इतना ही।
तो देखो दोस्तों, मुझे जहाँ तक समझ में आता है कि मेंस फिजिक एथलीट को जब वो स्टेज पे आ जाता है और अपनी पोजिंग की जो पोजीशन है ले लेता है स्टेज के सेंटर में, वहाँ से जब उसकी पोजिंग स्टार्ट होती है तो उसे अपनी जो फ्रंट बॉडी है या फिर बैक है वो किसी भी तरह से सीधे एंगल में नहीं रखनी चाहिए। एक क्रॉस एंगल होता है, वो एक स्टाइल होती है पोज करने की, उसी स्टाइल में अगर खड़े रहते हैं, जैसे कि ये थोड़ा कमर को एक साइड झुका घुमा के और जो शोल्डर से उनको और वेस्ट को थोड़ा सा और घुमा के अगर ये इस तरह की पोजिंग करते हैं तो फिर इस पोज को क्या कहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए दोस्तों, मेंस फिजिक के। तो इस तरह अगर खड़े होते हैं तो उनकी जो कमर है वो अच्छी लगती है, काफ़ी अच्छी we taper लग रही है, काफ़ी छोटी क्या कहेंगे स्मॉल we उनकी कमर लग रही है दोस्तों। तो ऐसी अगर पोजिंग करें तो ही TARUN GILL भाई साहब अच्छे लगेंगे। बट अगर नॉर्मल एक क्लासिक फिजिक एथलीट के जैसे अगर आप सीधा खड़े रहोगे तो आपकी कमर ब्रॉड दिखेगी ही, उसको कोई कुछ नहीं कर सकता और उसके लिए आपको क्रिटिसिज्म सहना पड़ेगा। बट अगर वो काम करते हैं अपनी पोजिंग स्टाइल पे तो ज़रूर और भी अच्छे तरीके से स्टेज पे अपनी बॉडी को दिखा सकते हैं और अगर पोजिंग काफ़ी अच्छी की तो अच्छी प्लेसिंग भी ला सकते हैं कंपटीशन में। तो ये तो आने वाली बात रही दोस्तों। फिजिक काफ़ी अच्छी बनाई है TARUN GILL sir को, मानना पड़ेगा, फिजिक बहुत अच्छी बनाई है। बस पोजिंग की प्रैक्टिस अगर अच्छी कर लेते हैं, अच्छे से अगर पोजिंग कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छे दिखेंगे। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते इस वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और आपका प्यार सपोर्ट जो इतना सारा हमको मिल रहा है वो ऐसे ही रखिए दोस्तों। Thank you for watching.